हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम Nifty Bank Nifty का weekly analysis discuss करेंगे। Nifty Bank Nifty ने एक अच्छा करेक्शन देखा था लास्ट वीक, जो हमारी इंपॉर्टेंट Astro डेट थी उसके हिसाब से मार्केट में एक अच्छा करेक्शन आया भी है। आ, उसके बाद यहाँ पे हमारा मार्केट टॉप आउट हो गया था और इसका कैलकुलेशन भी मैंने बताया था 6357 इंटू थ्री पॉइंट वन फोर अगर हम कर लेंगे तो वो लेवल आ जाता है लगभग 19,960। Nifty ने हाई बनाया था 19,991 और वहाँ से अभी बाजार लगभग 600 से 650 पॉइंट नीचे है। दो दिन में मार्केट ने अच्छी रिकवरी भी दी है। क्या रिकवरी सस्टेनेबल है या फिर मार्केट में एक वापस से फॉल आ सकती है, इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। आ, जैसा कि मैंने आपको बहुत सारे वीडियोस में बताया कि market is all about narrative. Narrative अभी पूरा सबको ऐसे चल रहा है, इंडियन इकोनॉमी में कोई प्रॉब्लम नहीं है, which is good, पर markets are always forward looking. अगर आप देखेंगे बहुत सारे स्टॉक्स के अच्छे रिजल्ट आए फिर भी स्टॉक्स में करेक्शन आ रहे हैं because lot of things are priced in, और उसके बावजूद मार्केट में एक अच्छा, you know market always forward look होता है कि नेक्स्ट क्वार्टर, उसके दो क्वार्टर में क्या रिजल्ट्स आ सकते हैं, उसके हिसाब से वो प्राइजेस अभी से बढ़नी चालू हो जाती हैं। तो जो मार्च के बाद जो रैली चालू हुई थी हमारे, अ, यहाँ से, अब उसका इफेक्ट हमें दिख रहा है कि अभी मार्केट में इतने अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं, कंपनीज का almost, you know they are giving wonderful results. अगर हम ईयर ईयर कंपेयर करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर, तो मैंने लास्ट टाइम भी आपको एक्सिस बैंक का बोला था, आईसीआईसीआई बैंक के भी हमने बात की थी कि भाई क्वार्टर ऑन क्वार्टर में प्रेशर आ रहा है, रिटेल लोन के एनपीएस बढ़ रहे हैं, तो उसके हिसाब से आप देखेंगे Bank Nifty ने अंडर परफॉर्म किया है Nifty को। पर अब क्या हो सकता है मार्केट में, वो इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट फोर डेज में, because Thursday को आरबीआई का पॉलिसी भी आएगा और शाम को I think inflation का डेटा भी आएगा, जो हमें एक अपटिक देख सकता है बोथ इंडियन इंडिया और यूएस में, because of the grain prices and the जो energy prices, crude almost 52 week high पे ट्रेड कर रहा है, तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट होगा। और अगर हमारा वेजिटेबल इन्फ्लेशन देखें जो almost I think 30% basket cover करता है सीपीआई का, the prices of tomato, ginger का, you know they they are sky rocketing, तो डेफिनेटली उसका इम्पैक्ट आएगा। और आरबीआई क्या उसको लेता है, ये एक वन ऑफ द इंस्टेंस है या फिर इट्स ओवर और ए पीरियड ऑफ टाइम हो सकता है इंटरेस्ट रेट बढ़ भी जाए and it can surprise the market. But let's see, हमें अपनी टेक्निक्स पे फोकस करना है। तो सबसे पहली टेक्निक है हमारी, uh, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो इस वीक हो रही है वो है बेयर्स का रूल नंबर 7, जो रूल बोलता है the market changes, the there are changes on the market when Venus और मार्स गोज ओवर एपिलियम और पेरिलियम। मतलब जब भी वीनस का सन से डिस्टेंस मैक्सिमम होता है तो ये, ये रूल एक्टिवेट होता है। तो यहाँ पे आज ये रूल यहाँ पे एक्टिवेट हुआ, उससे पहले ये एक्टिवेट हुआ था इस दिन 30 मई को। उसके बाद 2-3 दिन का हमें करेक्शन दिखा था मार्केट में, और उससे भी पहले देखे तो यहाँ पे एक प्राइस ने एग्जैक्ट बॉटम बनाया, उसके बाद से थोड़ा सा रैली भी हुआ था, not a significant rally पर एक अच्छा रैली हुआ था। आ, यहाँ पे देखिए प्राइस ने बॉटम बना के 2-3 दिन रैली भी दिया, तो ये एक topping out bottoming out formation का काम कर सकता है।
नेक्स्ट जो हमारे लिए है वो है सन और जुपिटर एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट बना रहे हैं, स्क्वायर एस्पेक्ट 90 डिग्री एस्पेक्ट बना रहे हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो हम इधर आएंगे, आ, मैं टाइमिंग सॉल्यूशन सॉफ्टवेयर यूज़ कर रहा हूँ। तो हम इधर आए, सन को हमने सेलेक्ट किया है, स्क्वायर मतलब होता है आपका 90 डिग्री, ये आपका बना रहा है जुपिटर से। तो क्योंकि आरबीआई का भी है तो आप, और Jupiter is all about banking, SBI PSU है तो you know SBI basically P sorry Sun PSUs को सपोर्ट करता है, गवर्नमेंट एंटिटीज को, तो एसबीआई हमारा फोकस में रहेगा, प्राइवेट बैंकिंग फोकस में रहेंगे। तो अब देखते हैं कि भाई ये एस्पेक्ट कुछ करता है। आ, तो ये एस्पेक्ट देखिए यहाँ पे बन रहा है, आज है ये एस्पेक्ट, और, और लास्ट टाइम ये एस्पेक्ट कब हुआ था इसको देखते हैं हम। तो दिस इज, हाँ यहाँ पे देखिए, इसके बाद भी देखिए दो दिन अच्छी फॉल आई थी मार्केट में और ये हाई को क्रॉस नहीं कर पाया था इस एस्पेक्ट का जो भी हाई बना था। उसके बाद देखिए यहाँ पे भी आ, दो दिन बाद मार्केट ने बॉटम आउट करके एक अच्छी रैली भी दी है। आ, और उसके बाद यहाँ पे तो एग्जैक्ट टॉप बन के मार्केट नहीं गिरा है। तो दिस एस्पेक्ट में जनरली वापस हम देखते हैं कि टॉप या बॉटम बन जाते हैं शॉर्ट टर्म में। तो और जैसा पहला वाला भी बताया था आपको, तो वो भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। और एक है हमारा जो कल आ रहा है बेट्स का रूल नंबर 27, जो कहता है कि big tops and major bottoms बनते हैं जब भी मरकरी का स्पीड जियोसेंट्रिक लैटिट्यूड पे 59 मिनट्स होता है। ये एस्पेक्ट मैं आपको ड्रॉ करके बताता हूँ अभी। तो हमने ये एस्पेक्ट को इधर लगाया है और इसका देखते हैं कहाँ हो रहा है। तो यहाँ पे मेजर टॉप बना था, छोटा सा फॉल आया, यहाँ पे भी एक टॉप बना, छोटा सा फॉल आया, एक बॉटम बन के एक अच्छी रैली आई, और ये भी आपको कल बन रहा है। तो नेक्स्ट आज और कल दो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स बन रहे हैं, तो मार्केट में एक अच्छी हमें मूव देख सकते हैं। अब ट्रेड क्या होंगे, तो ये तो हमारा हो गया। अब देखिए सबसे पहले ऑक्टेव पॉइंट 50% पॉइंट जो मैंने आपको बताया था, 50% को गैन ने बहुत फोकस किया था। तो यहाँ से जो अपना 19319 हमारा 50% पॉइंट था, ये पूरी रैली यहाँ से लेके यहाँ तक इसका 50% आ रहा है 19644 पे। और अगर मैं मूविंग एवरेजेस देखूं तो ये आ रहा है 19638 पे, 20 डे मूविंग एवरेज। देखिए मार्केट ने 20 डे तोड़ा है, जनरली 50 डे तक जाते हैं, एक बार हो सकता है इसको रिटेस्ट करके वापस गिर जाए और इसके ऊपर क्लोज हो जाए तो फिर ये बेरिशनेस कम हो जाएगी, क्योंकि हम दोनों 50% पॉइंट जो 19644 पे और 19638, तो आपको एक लेवल ध्यान में रखना है 19650। अगर 19650 पे 1 आवर की क्लोजिंग हो जाती है तो वी कैन एक्सपेक्ट मार्केट वापस ऑल टाइम हाई को करेगा, नहीं हो पाएगी तो इस बार ये बाय द आरबीआई पॉलिसी 19296 19300 मार्केट में आराम से टूट सकता है।
और अगर मैं वापस जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था, आउटसाइड बार इनसाइड बार बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। ये आउटसाइड बार है, आउटसाइड बार का लो था 19603, आज भी मार्केट 19603 के ऊपर क्लोज नहीं हो पाया है। Outside bars are very very important. Inside bar outside bars को गैन ने भी बोला था बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, यहाँ पे बहुत इमोशंस जुड़े हुए होते हैं। और अगर मैं म्यूजिकल इंडेक्स की तरफ देखूँ तो यहाँ पे अगर मैं इसको यहाँ पे करता हूँ तो देखिए नाइनटीन फोर फिफ्टी टू हमारा लेवल है, उसके आसपास से बाउंस बैक चालू हुआ है। पर ये इंपॉर्टेंट है कि अगर सिक्स फिफ्टी क्रॉस नहीं किया तो फोर फिफ्टी टू की तरफ वापस आ जाएगा। अब Bank Nifty की तरफ भी चल चलते हैं। Bank Nifty क्या बोल रहा है, फिफ्टी परसेंट के आसपास ही स्ट्रगल कर रहा है market. So forty five eight fifty seven के नीचे ही क्लोज हुआ है आज भी, तो ये वापस it will attempt forty four four seventy nine forty four one zero one. Moving averages की तरफ से देखें हम तो फिफ्टी डे मूविंग एवरेज पे सपोर्ट दिख रहा है, दो तीन बार बाउंस किया है, पर जब तक ट्वेंटी डे के ऊपर क्लोज नहीं हो जाता तब तक there is no point of going aggressively long in the market. आप स्कैल्प कर सकते हैं, पर एक रिवर्सल अभी जो you know जो अप ट्रेंड चल रहा था मार्केट में वैसा नहीं रहा है, अब ये टूट चुका है और वीकली पे भी हम देखेंगे कि लोअर लोज बने हैं मार्केट में, तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं बताना चाहता हूँ कि मंथली में देखिए ओपन इक्वल टू हाई बना है, ओपन लो ओपन हाई बहुत ही इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स माने जाते हैं फ्रॉम technical पर्सपेक्टिव। तो ये मंथली में ओपन हाई जब भी बनेगा तब मार्केट में आ, अच्छी तेजी या मंदी होती है। ये देखिए ओपन लो इधर बना था, आ, यहाँ पे देखिए ओपन लो सेम था तो अच्छी रैली है। ये देखिए ये कोविड के फॉल से पहले ओपन हाई सेम था, यहाँ पे भी ओपन हाई सेम था। फॉल का आ, जो you know the amount of fall can vary, पर ये हमें ध्यान में रखने का है। इसी तरह से Nifty में भी देखें तो ओपन इक्वल टू हाई है, तो अगर आप एक बेरिश पोजीशन बनाना चाहते हैं तो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा 19,800 इस हाई का, इस हाई के ऊपर जाएगा तो ही आप तेजी करें। मतलब अगर इफ यू मतलब if you are if you are thinking that market will break these two lows, मतलब आपका एक बेरिश इंस्टेंस बना है तो 19,800 का आप स्टॉप लॉस रखिए। तो हाँ, तो यही है। अब लेवल्स जो मैं देख रहा हूँ वो भी मैं बता देता हूँ। लेवल्स वैसे भी मैं अपनी साइट पे अपडेट करूँगा, पर फिर भी अगर वीडियो जो लोग साइट नहीं देखते उनके लिए यहाँ पे अपडेट कर देते हैं। ये वाले हाइस लेंगे। हाँ, तो बेसिकली अगर आपको शॉर्ट करना है तो 19 लॉन्ग करना है तो 654 के ऊपर कीजिए, 725, 795 एंड 848 और 19 जो ऑल टाइम हाई है 19992। शॉर्ट करना है तो आप 584 के नीचे कर सकते हैं, 514, 443, 373। अगर एग्रेसिव ट्रेडर है तो 19650 के आसपास you can attempt with a 50 point stop loss. और Bank Nifty में अगर हम देखेंगे, Bank Nifty में आज एच डी एफ सी जो जो उन्होंने वेट बढ़ाने का बोल रहे हैं तो that can act as a positive sentiment. तो हो सकता है मार्केट का सेंटीमेंट थोड़ा अच्छा हो जाए, मतलब एच डी एफ सी बैंक के कारण, पर वी हैव टू सी कि अदर बैंक्स उसमें सपोर्ट कर पाते हैं कि नहीं। पर Bank Nifty में देखिए 44,765 के नीचे शॉर्ट, 44,552, 439, 44,126 ऑन अपसाइड 978 के ऊपर लॉन्ग, 44,191, 44,404, सॉरी 45,404, 45,666 एंड 45,800, ये हमारे चार लेवल्स हो जाएंगे। और न्यूरल फोरकास्ट क्या बोल रहा है Nifty का, मेरा आई थिंक इधर अभी खोल के नहीं रखा है, आ, पर न्यूरल फोरकास्ट भी बोल रहा था 7-8 को एक थोड़ा सा टॉपिंग आउट होके 8 के बाद मार्केट थोड़ा गिर सकता है। तो ये है हमारा वीकली पर्सपेक्टिव। देखते हैं मार्केट क्या करता है। कुछ इंपॉर्टेंट Astro डेट्स हैं तो उसके हिसाब से हमने अपना प्लान को बताया है। Let's see what market has in place. Thank you very much, stay disciplined.